सो हेलो एवरीवन, ये वीडियो में एक रिप्लाई वीडियो बना रहा हूँ। कुछ दिन पहले मैं एक वीडियो अपलोड किया था कि आप अपना कोडिंग का आउटपुट कैसे शो कर सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ लोग कमेंट किया भैया कि Live Server इंस्टॉल नहीं हो रहा है, कुछ अल्टरनेटिव वे है कि अपना कोडिंग को शो कर पाए, क्या बिना Live Server के हम कर सकते हैं। तो मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि आप बिना Live Server के कैसे अपना आउटपुट शो करेंगे और Live Server को कैसे इंस्टॉल करते हैं। सबसे पहले आपको VS Code पर आ जाना है। इस वीडियो में मैं आपको VS Code setup नहीं दिखाने वाला हूँ। अगर आपको VS Code setup पर एक वीडियो चाहिए तो कमेंट कर देना, मैं इस पर वीडियो बना दूंगा। आपको एक HTML file बना लेना है। उसके बाद आपको शिफ्ट और वन प्रेस करना है और एंटर कर देना है। ये VS Code का बॉयलर प्लेट कोड है, आप यहाँ पे HTML लिख पाएंगे। मैं एक हेडिंग टैग लेता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ अपना चैनल का नाम। ओके, इसको स्टाइल देने के लिए मैं क्या करता हूँ, एक स्टाइल टैग ले लेता हूँ ऊपर। तो यहाँ पे मैं बॉडी के अंदर एक एच वन टैग लिया और उसके अंदर अपना चैनल का नाम लिख दिया। अब मैं इसको शो करना है एज ए आउटपुट में कैसे दिखेंगे, उसके लिए आपको यहाँ पे आ, दो तरीका है। आप यहाँ पे Live Server का यूज़ कर सकते हैं या कि या फिर आप बिना Live Server का भी यूज़ कर सकते हैं। तो बिना Live Server के आप कैसे आउटपुट को देखेंगे, तो इसके लिए आपको इस रन बटन पर क्लिक करना है और उसके बाद उसके बाद आपको स्टार्ट डिबगिंग पर क्लिक कर देना। So alright guys, here is our output कि आप बिना Live Server के भी अपना आउटपुट देख सकते हैं। ओके, इस रन बटन पर क्लिक करके अभी हम देखेंगे Live Server का कैसे देखना है। लेकिन एक चीज़ तो फंडा ये है कि हम Live Server की यूज़ करें या बिना Live Server के क्यों नहीं देख पाएंगे। जब हम कोडिंग करते हैं तो हमें कोडिंग के साथ साथ अपडेट चाहिए होता है कि हमारा आउटपुट अपडेट हो, लेकिन अब यहाँ पे क्रोम पे अपडेट नहीं होता है लाइव, इसीलिए हम Live Server का यूज़ करते हैं कि हमारा आउटपुट कोडिंग के साथ अपडेट होता रहे और हम आउटपुट देख पाए, इसलिए हम Live Server का यूज़ करते हैं। अभी हम देखते हैं Live Server में कैसे यूज़ करते हैं। उसके लिए आपको यहाँ पे आ जाना है, एक एक्सटेंशन है, इसमें क्लिक करना है आपको और यहाँ पे सर्च करना है Live Server. उसके बाद यहाँ पे क्लिक कर देना है। ये जो Live Server है मेरा डाउनलोड है ऑलरेडी, इसलिए यहाँ पे डिसेबल शो हो रहा है, अनइंस्टॉल डिसेबल शो हो रहा है। अगर आपको भी ऐसा डिसेबल शो हो रहा है तो आपका Live Server एक्टिव है, अगर एक्टिव नहीं है तो यहाँ पे एनेबल शो करेगा। अगर डिसेबल शो हो रहा है आपको कुछ नहीं करना है, बस इंस्टॉल करना है। उसके बाद अगर डिसेबल शो हो रहा है यानी कि आपका Live Server इंस्टॉल है, एक्टिव है, काम कर रहा है।
उसके बाद आपको गो लाइव पे क्लिक करना है। जस्ट वन सेकेंड, आपको गो लाइव पर क्लिक करना है। ये आपको ब्राउज़र पे ले जाएगा और आपका आउटपुट शो करा देगा। और ध्यान रहे एक बात, आपको जब आप गो लाइव पे क्लिक करेंगे तब आपका आपको HTML पेज पे रहते हुए गो लाइव पे क्लिक करना है, नहीं तो आपको एरर शो हो सकता है। अगर आप CSS के पेज में है, JS के पेज में है, अगर आपने गो लाइव कर दिया तो मे भी एरर आ सकता है, इसलिए आपको HTML पेज पे ही रहना है। Alright guys, here is our output. कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करें और सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को। फिर मिलेंगे और एक नए वीडियो के साथ।